भारतिय सेना 2024 परीक्षा दिवस वीडियो में आपका स्वागत है नमस्ते मेरा नाम निशा है और मैं इस वीडियो में आपकी मार्ग दर्शक हूँ मैं आपको यहां भारतिय सेना में भरती के लिए सामान्य प्रवेश परीक्षा में किस प्रकार शामिल हो उसे समझाने के लिए उपस्थित हूँ आईए हम अपनी यात्रा प्रारंब करें प्रवेश पत्र, एड्मिट कार्ड का लाइव लिंक joinindianarmy.nic.in की वेबसाइट पर परीक्षा के दिन से दो सप्ता पहले प्रकाशित किया जाएगा आपको अपनी पंजीकृत इमेल आईडी पर इमेल और टेलीफोन नंबर पर SMS के माध्यम से भी इसकी सूचना दी जाएगी आपको जॉइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट से अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड और प्रिंट करना है लेजर प्रिंटर का उप्योग करके एफोर आकार के कागस पर प्रवेश पत्र प्रिंट करें आपको अपने प्रवेश पत्र के विवरण की जाज अवश्य करनी चाहिए जैसे परीक्षा केंद्र का नाम, तिथी और पारी का विवरण परीक्षा केंद्र का पता दस्तावेश जिन्हें आपको परीक्षा के दिन ले जाने की आवशकता है सभी उम्मीद्वारों को प्रवेश पत्र में दिये गए निर्देशों को विस्तार से अवश्य पढ़ना चाहिए यात्रा और आवास की व्यवस्ता आपको स्वयं करनी होगी परीक्षा केंद्र में प्रवेश परीक्षा के निर्धारित समय से एक घंटे 30 मिनट पहले प्रारंब हो जाएगा और परीक्षा शुरू होने से 30 मिनट पहले बंध हो जाएगा एक बार जब आप परीक्षा केंद्र पर पहुँच जाते हैं, तो आपके प्रवेश पत्र और फोटो पहचान पत्र की जाच की जाएगी आपको अपना व्यक्तिगत सामान जैसे मोबाइल फोन, बैग आदी अपनी जिम्मेदारी पर प्रवेश द्वार पर जमा करना होगा क्या करें? उम्मीद्वार परीक्षा के दिन केवल पारदर्शी पेन, पारदर्शी पानी की बोतल, मूल आईडी कार्ड और प्रवेश पत्र लेकर आएंगे क्या ना करें? उम्मीद्वार को इलेक्ट्रोनिक गैजेट्स और ज्वेलरी आइटम्स के साथ अनुमती नहीं है उम्मीद्वारों की तलाशी की प्रक्रिया तलाशी कर्मी द्वारा की जाएगी तलाशी के बाद आपका परीक्षा हॉल नंबर आवंदित किया जाएगा आपके परीक्षा हॉल में पहुचने पर प्रवेश द्वार पर आपके दस्तावेजों अर्थात आपका पहचान पत्र और प्रवेश पत्र की जाच की जाएगी इस थान पर दस्तावेज सत्यापन किया जाएगा हौल में प्रवेश कर दस्तावेश सत्यापन के बाद आप पंजीकरन देश्क पर जाएंगे पंजीकरन देश्क पर आप पंजीकरन प्रबंधक को अपना प्रवेश पत्र और मूल पहचान पत्र दिखाएंगे पंजीकरन प्रबंधक आपकी फोटो और अंगुली की छाप लेगा कृपया सुनिश्चित करे कि आपने अपनी उंगलियों को ठीक से साफ किया है और फोटोग्राफ के लिए ठीक से तैयार है क्योंकि भरती के अगले चरण में इसी बायोमेट्रिक का उपयोग किया जाएगा इसके बाद पंजीकरन प्रबंधक आपको सीट नंबर देगा और प्रवेश पत्र पर सीट नंबर नोट कर लेगा अपने प्रवेश पत्र और मूल पहचान पत्र के साथ आप निरधारित सीट की ओर आगे बढ़ेंगे परीक्षा प्रारंब होने से पहले निरिक्षक निर्देश पढ़ेंगे रफ शीट पर आपको अपना नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना होगा उत्तरों को चिनित करने के लिए माउस का प्रयोग करें अन्या उम्मीदवारों को परेशान ना करें फिर निरिक्षक आपको परीक्षन स्क्रीन पर लॉग इन करने के लिए सूचित करेगा आप लॉग इन करने के लिए कीबोर्ड का उप्योग कर सकते हैं आप स्क्रीन पर कीबोर्ड आइकन पर क्लिक करके वर्चुल कीबोर्ड का भी उप्योग कर सकते हैं। परीक्षा शुरू होने के निर्धारित समय से 10 मिनट पहले उम्मीदवारों को लॉग इन करने के लिए यूजरनेम और पास्वर्ड प्रदान किया जाएगा। लॉग इन करने के बाद अपनी प्रोफाइल जानकारी सत्यापित करें। यदि आपका विवरण सही है तो आगे बढ़ने के लिए आई कन्फर्म पर क्लिक करें। अगली स्क्रीन आपके परिक्षण संबंधी निर्देशों को प्रदर्शित करेगी। निर्देशों को ध्यान से पढ़े और आगे बढ़ने के लिए नेक्स्ट पर क्लिक करें। अंत में आपको चेक बॉक्स का चयन करके घोषना को पढ़ना होगा और उससे सहमत होना होगा ड्रॉप डाउन सूची से अपनी डिफॉल्ट भाषा हिंदी या अंग्रेजी चुने आप अपनी सुविधा के आधार पर परीक्षा के दौरान स्क्रीन के दाहिने शीर्ष कोने पर स्थित भाषा बटन पर क्लिक करके भाषा बदल सकते हैं परीक्षा के निर्धारित समय पर आई एम रेडी टू बिगिन लिंक सक्षम हो जाएगा आगे बढ़ने के लिए लिंक पर क्लिक करें यहां बताया जाता है कि लौग इन करने के बाद एक बार परीक्षा शुरू होने के बाद प्रश्णों के उत्तर देने के लिए केवल कम्प्यूटर माउस का उप्योग किया जाना है कीबोर्ड के इस्तमाल से सिस्टम लौक हो जाएगा अब आप माउस का उप्योग करके उत्तर सब्मिट करना प्रारंब कर सकते हैं जैसे ही आप शुरू करते हैं स्क्रीन पर परीक्षा के लिए बचे हुए समय का संकेत देने वाला एक टाइमर प्रदर्शित होगा नोट यदि परीक्षा के दौरान किसी व्यवधान के कारण टाइमर बंध हो जाता है तो आप परीक्षा की अवधी का समय नहीं गमवाएंगे दाइं और एक पैनल आपके प्रयास किये गए प्रशनों की स्थिती को चार रंगों में प्रदर्शित करेगा जो निमलिखित को दर्शाता है हरा सवानों के उत्तर दे दिये गए हैं लाल प्रशन देखे गए लेकिन न तो उत्तर दिये गए नहीं मार्ट फॉर रिव्यू के लिए चेहनित किये गए हैं सफेद प्रशन अभी तक देखे नहीं गए हैं बैंगनी मार्ट फॉर रिव्यू के लिए चेहनित किये गए लेकिन उत्तर नहीं दिया गए हैं सुप्रस्क्रिप्ट के रूप में बैंगनी के साथ हरा टिक मार्ट, सवालों के जवाब दिये गए लेकिन मार्ट फॉर रिव्यू के लिए चिनित किये गए, प्रशनों के बीच नेविगेशन के लिए, सीधे उस प्रशन पर जाने के लिए प्रशन पैलेट में प्रशन पर क्लिक करें। वर्तमान प्रशन के लिए अपना उत्तर सेव करने के लिए सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करें और फिर अगले प्रशन पर जाएं। किसी प्रशन के लिए आंसर एंड मार्ट फॉर रिव्यू स्थिती इंगित करती है कि उमीदवार उस प्रशन पर फिर से विचार करना चाहेंगे. एक उमीदवार के पास एक प्रशन का उत्तर देने का विकल्ब होता है और साथ ही साथ मार्ट for review इन उत्तरों को मूल्यांकन के लिए माना जाएगा. हालां कि यदि किसी उमीदवार ने किसी प्रशन का उत्तर दिये बिना केवल मार्ट फॉर रिव्यू कर दिया है, तो उत्तर के बिना समीक्षा के लिए चेहनित किये गए संबंधित प्रश्न को मूल्यांकन के लिए नहीं माना जाएगा. Note, यह ध्यान दिया जा सकता है कि उमीद्वार परीक्षा के दौरान किसी भी समय संबंधित अनुभाग के प्रश्न पैलेट पर प्रदर्शित संबंधित प्रश्न संख्या आइकन पर क्लिक करके किसी भी मार्ट फॉर रिव्यू प्रश्न पर वापस लौट सकते हैं. अपना उत्तर चुनने के लिए किसी एक विकल्प के बटन पर क्लिक करें। अपने चुने हुए उत्तर को अच्चनित करने के लिए चुने गए विकल्प के बटन पर फिर से क्लिक करें या Clear Response बटन पर क्लिक करें। अपने चुने हुए उत्तर को बदलने के लिए दूसरे विकल्प के बटन पर क्लिक करें. अपना उत्तर सेव करने के लिए आपको Save and Next पर बटन पर क्लिक करना होगा. सावधानी ध्यान दे कि यदि आप किसी अन्य प्रश्न की प्रश्न संख्या पर क्लिक करके सीधे उस पर जाते, नेविगेट करते हैं, विदाउट सेविंग दी अन्सर वर्तमान प्रश्न के लिए आपका उत्तर सेव नहीं होगा. आप अन्य विवरण भी देख सकते हैं जैसे Question Paper आप परीक्षा में सभी खंडवार प्रश्न देख सकते हैं. Profile आप अपनी Profile जानकारी देख सकते हैं. Instructions आप परीक्षण संबंधी निर्देश देख सकते हैं. निर्देशों को ध्यान से पढ़े. परीक्षा का समय समाप्थ होने के बाद सभी उत्तर आटो सब्मिट हो जाएंगे. परीक्षा पूरी होने के बाद आपको सत्यापन देश्क पर निकास सत्यापन की प्रक्रिया पूरी करनी होगी. आपको एकेक करके सत्यापन देश्क पर बुलाया जाएगा. जहां आपका फोटो और अंबूठे का निशान फिर से लिया जाएगा और सत्यापित किया जाएगा कृप्या सत्यापन के बाद अपनी आवंटिज सीट पर वापस जाएं हॉल में सभी उमीदवारों के सत्यापन समाप्थ हो जाने के बाद आपको सभी रफशीट और पेन पेंसिल निरिक्षक को आवश्य वापस करना है आप यह सुनिश्चित करें कि आपने अपने रफशीट पर अपका नाम और रोल नंबर लिखा है इसके बाद आपको व्यवस्थित तरीके से परीक्षा हॉल से बाहर जाने के लिए कहा जाएगा इसके साथ आपने ज्वाइन इंडियन आर्मी 2024 परीक्षा दिवस विडियो को सफलता पूर्वक देख लिया है मुझे उम्मीद है कि आपको यह विडियो उपयोगी लगी होगी और online CE के लिए बहतर तैयारी करने में आपकी मदद करेगा परीक्षा में शामिल होने के अभ्यास में आपकी मदद करने के लिए भरती की सभी श्रेनियों के लिए अभ्यास परिक्षाओं के लिंक joinindianarmy.nic.in वेबसाइट पर होस्ट किये गए हैं। सभी उम्मीद्वारों को सला दी जाती है कि वे join Indian Army की वेबसाइट पर लॉग इन करे और online CE में उपस्थित होने के लिए प्रक्रिया का अभ्यास करें। आपको सफलता मिले। धन्यवाद एवं जय हिंद।